हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में और दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको अपने फोन में गूगल प्लेइ स्टोर में आपको यहाँ पे इस तरीगे से प्रॉबलम आती है यहाँ पे लिखा रहता है something went wrong try again तो इस प्रॉबलम को आपको कैसे solve करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए गाईज वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पे आपको इस प्रॉबलम को solve करने के लिए यहाँ पे आपको क्या करना होगा यहाँ पे आपको सबसे पहले तो guys आप अपने phone को एक बार restart करिए या तो फिर अपने phone को एक बार switch off करके दोबारा से on कर लीजी ओके और उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आपको अपने phone में यह जो setting है उसको open कर लेना है setting को open करने के बाद यहाँ पे आपको एक option आता है application का तो यहाँ पे आपको click करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको manage application पे click करना है और यहाँ पे आपको कुछ इस तरीगे से दिखाई देता है तो यहाँ पे आपको search bar पे click करना है application है वो यहाँ पे show करीगा तो आप उसको open कर लीजिए open करने के बाद जो है यहाँ पे आपको कुछ इस तरीगे से दिखाई देता है तो यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आपको storage पर जाना है और clear data पर click करना है और यहाँ पे आपको clear catch कर देना है तो यहाँ पे आप जैसे ही इस तरीगे से clear catch करेंगे तो आपकी problem solve हो जाएगी और उसके बाद जो है यहाँ पे आपको यह जो restrict data uses का option आता है तो यहाँ पे आपको click करना है उसके बाद यहाँ पे आपको mobile data का option आता है तो यहाँ पे आपको तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो गाईस तो लाइक कर दिजिए और दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए